जय हिंद साथियों। तो ssc phase 10 का ऑनलाइन एग्जामिनेशन 1 अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अभी लगभग सभी रीजन का admit card आ चुका है और किस रीजन का अभी तक नहीं आया है और आपको किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चेक करना है तो सारा प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना है। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर वहां पर admit card वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप पहुंच जाएंगे। और यहां पर दोस्तों आपको पता होगा कि जो admit card जारी किए जाते हैं वो रीजन वाइज जारी किए जाते हैं और आपका रीजन आपके स्टेट से डिसाइड होता है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका admit card उसी रीजन में आता है जिस रीजन में आपने एग्ज़ाम सेंटर चूज किया था। अर्थात जैसे कि आप दिल्ली से हैं और आपने एग्ज़ाम सेंटर यूपी से चूज किया था, तो दोस्तों आपका रीजन जो माना जाएगा, आपका admit card जो download होगा वो central region से download होगा। तो ये हमने आपको एक एग्जाम्पल बता दिया कि आपने जो फर्स्ट सिटी चूज किया है उसी स्टेट के रीजन पर जाइएगा, तभी आपका admit card download हो पाएगा। नहीं तो दोस्तों आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा, either you enters wrong details, अर्थात आप किसी अदर रीजन पर जाकर अपना डिटेल्स फिल करके सबमिट करते हैं तो ये प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपका स्टेट जिस भी रीजन से आता है तो यहाँ पर उसका लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेब पोर्टल, तो इस लिंक पर आपको क्लिक करना है जो भी आपका रीजन हो। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ रीजन का अभी नहीं आया है, जैसा कि यहाँ पर अभी नॉर्थ रीजन का नहीं आया है। यहाँ पर मैं क्लिक करके आपको दिखा भी सकता हूँ कि नॉर्थ रीजन का अभी नहीं आया है, हमने चेक किया था, अभी नॉर्थ रीजन का नहीं आया है। उसके बाद वेस्टर्न रीजन का भी अभी नहीं आया है। यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये वेस्टर्न रीजन में हम आ चुके हैं। अब यहाँ पर अभी फेज 10 का admit card नहीं आया हुआ है। यहाँ पर देखिए एमपी सब रीजन का आ चुका है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको आना है ऐसे यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट में, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि download admit card for selection post phase 10 examination 2022 और इसका एग्जाम डेट दिया हुआ है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना डिटेल्स फिल करके अपना admit card download कर लेना है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर ईस्टर्न रीजन का भी आ चुका है, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से आपको आना है, सिंपल सा जो आपको यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज दिखेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि know your application status selection post phase 10 examination, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ईस्टर्न रीजन का भी आ चुका है। उसके बाद नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का भी आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको इसका भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर भी आप इसे देख सकते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का भी आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं status and e admit card for selection phase 10 examination 2022। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका भी आ चुका है।
उसके बाद यहाँ पर साउथर्न रीजन का भी आ चुका है, ये मैं पहले भी वीडियो बना चुका था साउथर्न रीजन का। उसके दोस्तों यहाँ पर के के आर रीजन का भी आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश अर्थात नॉर्थ वेस्टर्न सब रीजन, इसका भी नहीं आया है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पर आप लेटेस्ट न्यूज में देखेंगे तो इसका भी नहीं आया है, किंतु जैसे आता है तो मैं आप लोग को टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा, इसका भी नहीं आया है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी इसका नहीं आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं central region की। तो central region की वेबसाइट पर हम जैसे जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि central region की वेबसाइट पर हम आ चुके हैं और इसका admit card आ चुका है फेज टेन एग्जामिनेशन के लिए। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि status download admit card for selection post phase ten examination 2022। तो इस पर क्लिक करके आपको अपना admit card download करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ गाइडलाइंस पढ़ना होगा, उसके बाद इस क्लिक here वाले ऑप्शन पर जाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इस बार क्या चेंजेस देखने को मिला है। जैसा कि पिछली बार आप कोई भी एसएससी का admit card download करते होंगे central region में तो वहाँ पर फर्स्ट सिटी प्रेफरेंस का ऑप्शन आता होगा, जो आपने फर्स्ट सिटी चूज किया था तो वो भी आपको यहाँ पर फिल करना होता था, किंतु इस बार ऐसा नहीं है। इस बार डायरेक्ट यहाँ पर आपको अपना registration ID, date of birth और ये कैप्चा फिल करके सर्च करना है। तो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना एग्जाम डेट और एग्जाम सिटी दिखा दिया जाएगा, आपका एग्जाम किस डेट को है वो भी दिखा दिया जाएगा। और दोस्तों आपका फाइनल ई admit card जो आपको एग्जाम में लेकर जाना है वो आप अपने एग्जाम से चार दिन पहले download कर पाएंगे, यहाँ पर भी साफ साफ दिया हुआ है। तो दोस्तों लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, वहां पर मैं बता दूंगा कि उस रीजन का भी आ चुका है। तो इस तरीके से आप download कर लीजिए। बाकी दोस्तों आपका सेंटर कहां पर गया है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कोई डाउट आता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।